अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel मेरे व्लॉग्स। और यहाँ पे आज मैं recipe लेके आई हूँ vanilla cake की। ये basiccake है, आप basiccake के तौर पे, टी teacake के तौर पे इसको यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने मैदा लिया है इसके लिए 360 ग्राम्स, जो कि थ्री कप्स बनता है। ऑयल मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ डेढ़ सौ एम एल। अगर आप चाहते हैं बटर यूज़ करना, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। दूध मैंने यहाँ पे डेढ़ कप दूध लिया, उसके अंदर मैंने one table one and half tablespoon lemon add करके इसको रख दिया है। दस मिनट हो चुके इसको। यहाँ पे चीनी ली है मैंने थ्री फिफ्टी ग्राम्स, आप इससे कम भी ले सकते हैं। इसके अलावा तीन अंडे हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। वन बाय फोर टी स्पून मैंने नमक लिया है और वन टेबल स्पून जो है मैंने भर के baking powder यूज़ किया है। baking सोडा नहीं, baking powder यूज़ करना है। मैदे को जी, मैदे में मैंने ये सब कुछ डाल दिया है और अब मैंने इसको तीन बार छान लेना है, छानना ज़रूरी है। यहाँ पे हमने ऑयल लिया और ऑयल के अंदर सिंपली चीनी को ऐड किया है। आप चाहें तो मक्खन भी ले लें, जो भी चीज़ें आपने लेनी है रूम टेम्परेचर पे लेनी है। दूध भी, अंडा भी, ऑयल भी या मक्खन, और इस तरह से हमने मिक्स कर लेना है। अब हमने अंडा ऐड करना है। मैंने यहाँ पे वन बाय वन करके अंडा ऐड किया है। अगर आपको आपको cake से स्मेल आती है तो ये प्रोसेस आपके cake के लिए लाज़मी है, अंडे की स्मेल ख़त्म करने के लिए। जितने अच्छे से जो है अंडा बीट होगा उतने अच्छे से आपकी जो है cake बनेगा और उसमें से स्मेल बिल्कुल भी नहीं आएगी अंडों की। तो जी यहाँ पे मैंने इसको कर लिया है बीट अंडों को और यहाँ पे मैंने तीन पार्ट किए हैं मैदे के और दूध के, यानी तीन पार्ट्स में ऐड किया है। और जैसे ही मैंने एक पार्ट मैदे का ऐड किया, दूसरे एक पार्ट मैंने दूध का, एक पार्ट मैंने मैदे का और फिर दूध का, इस तरह से मैंने ऐड करके इसको मैंने बीट कर लिया है। यहाँ पे हमने जब मशीन से उतारना है, अगर आप हैंड मिक्सर से या वैसे इलेक्ट्रिक बीटर से करें फिर तो कोई मसला नहीं है। यहाँ पे नीचे जो है चीनी जो है वो बैठ जाती है, उसको थोड़ा सा मिक्स करना है, ऐसे फ़ोल्ड करना ज़रूरी है। तो स्पैचुला की हेल्प से हमने यहाँ पे इसको फ़ोल्ड कर लेना है। अगर आप हैंड हैंड बीटर से कर रहे हैं तब तो कोई मसला नहीं होगा। बाकी मैंने सांचा ले लिया है, आप पे डिपेंड करता है आप जो भी सांचा बनाना चाहें। मैंने इसमें लगाया है बटर और बटर के बाद मैंने इसको इसमें बटर पेपर रख दिया है। बटर पेपर नीचे रखने से फ़ायदा ये होता है कि नीचे से cake जो है वो जलता नहीं है और दूसरी बात चिपकता नहीं, जल्दी निकल जाता है। यहाँ पर मैंने बैटर ऐड कर दिया है इसमें और बहुत ज़्यादा आपने जो है ओवरफ्लो कर देंगे होने लग जाएगा cake अगर आप ज़्यादा भर देंगे तो बेहतर यही होता है थ्री बाय फोर जो है आप सांचा अपना फिल करें। यहाँ पे जी इसको मैंने प्री हीट ओवन में रखा था 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे। यहाँ पे जो है 35 मिनट हो हो गए थे। मैंने एक बार सोचा आपको दिखा दूँ कि अगर ये देखिए मैंने प्रिक किया है यहाँ पे और जो है मेरा स्कीवर वो जो है वो अभी उस पर बैटर लग रहा है, इसका मतलब ये अंदर से अभी कच्चा है। तो हमने इसको और जो है मज़ीद आठ मिनट के लिए मैंने इसको रखा और आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लीन है स्क्वेयर सारा।
और इसके बाद हमने इसको यहाँ पर ठंडा होने के लिए रख देना है ताकि अपनी साइड्स छोड़ दे। तकरीबन यहाँ पे आधे से पौना घंटा हो गया था। हमने यहाँ पे एक बार छुरी साइड पे आप लगा लें। मैंने भी ऐसे मार ली थी चिप, ताकि अगर कहीं से चिपका भी हुआ है तो वो निकल जाए। यहाँ पे जी हमने इसको निकाल लेना है। नीचे से आप चाहें तो बटर पेपर रिमूव कर दें, आप चाहें तो बटर पेपर लगा रहने दें इसके नीचे, क्योंकि हमने इसको as a tea cake use करना था मैंने, तो मैंने सोचा कि मैं बटर पेपर जो है वो लगाऊंगी क्योंकि ट्रे में जो था ये चिपक रहा था, अभी थोड़ा सा गर्म था। अब मैंने जी यहाँ पे ली छुरी और छुरी से मैंने ऊपर से जो था वो कट कर लिया था। और कट करने के बाद ये देखिए मैं आपको काट के भी दिखा देती हूँ कितना सॉफ्ट है और बहुत अच्छे से जो है ये बना था। मैंने इसके बच्चों के लिए बनाना था तो मैंने इसके ऊपर सिंपल nutella जैम यूज़ किया है। उसके बाद मैंने इसके ऊपर स्प्रिंकल्स ऐड कर दिए क्योंकि बच्चों के लिए बन रहा था तो बच्चों के लिए जो है ज़रूरी है ऐसा कुछ भी कलरफुल। आप देख सकते हैं कितना अच्छा सॉफ्ट बना है। आप चाहें तो इसके ऊपर सिंपली शुगर पाउडर जो है वो भी डस्ट कर सकते हैं। I hope आपको मेरी आज की ये वीडियो पसंद आएगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किया कीजिए। देखने का शुक्रिया। मुझे दे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।